नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस इंफ्रा स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूं दोस्तों, वो इंफ्रा से रिलेटेड तो है ही, लेकिन आपको पता होगा अगर आप पिछले दस सालों में देखेंगे तो जो सबसे ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आपको दिखेगा इस गवर्नमेंट का, और वो है इस आपके इस सरकार ने जिस प्रकार की रोड्स, जिस प्रकार के हाईवेज, एक्सप्रेसवेज वो बनवाए हैं, वो अपने आप में फिनोमिनल्स हैं। भाई कई लोग ये कहेंगे कि भाई एक्सप्रेसवे उतने अच्छे नहीं बने। अगर आप दस साल पहले देखेंगे एक्सप्रेसवे की स्पीड को और आज के समय, मुझे ये लगता है कि ये एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे ऑलरेडी काम हुआ है, और इसी सेक्टर का जो प्रॉक्सी स्टॉक है दोस्तों वो है irb infra, और इसी एक स्टॉक के ऊपर आज मैं चर्चा करने वाला हूँ। अगर आप irb infra में इन्वेस्टेड हैं और सोच रहे हैं कि यहाँ से स्टॉक आगे क्या जाएगा, और वो निवेशक जो आने वाले पाँच सालों का रोड मैप देख रहे हैं, मैं उन्हें बता दूं पिछला साल अगर आप, अ, जिस प्रकार के रिवॉर्ड अवार्ड दिए गए हैं प्रोजेक्ट्स को, वो स्लो डाउन था, तो आप समझ सकते होंगे कि आने वाला साल कितना फ्लरिश हो सकता है। तो ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब इस एक मैं वीडियो में चर्चा करूंगा। अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं, ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा आज भी अस्सी परसेंट ज़्यादा के व्यूअर ऐसे हैं जो वीडियो देख तो रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं, नहीं आए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें और ऑल नोटिफिकेशन के बेल को ज़रूर दबाएं। अब सीधा लेके चलता हूं दोस्तों एनालिसिस की तरफ। देखिए, सबसे पहला कि जो क्वांट म्यूचुअल फंड को लेकर के इशू था, देखिए quant mutual fund front running case, Reliance, Adani power, IRB infra, SAIL, ये क्वांट स्मॉल कैप के टॉप होल्डिंग थे दोस्तों। ओके, तो भाई irb infra भी उन स्टॉक्स में से एक है। अगर कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है फ्रंट रनिंग केस को लेकर के, मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, कंपनी ने अपने एफएक्यू को यानी फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन की एक सीरीज निकाल दी है अपने इन्वेस्टर्स के लिए सेबी के प्रूफ के बाद। ओके, तो मुझे उतना नहीं लगता कि कुछ बड़ा आपको नेगेटिव ट्रिगर देखने को मिलेगा, बट जब इस प्रकार के केस होते हैं, ऊंट की करवट कहाँ जाके बैठेगी ये किसी को नहीं पता। तो irb infra में आपको ये पता होना चाहिए कि क्वांट म्यूचुअल फंड की टॉप होल्डिंग इनके पास है। नो डाउट इस फंड हाउस ने इतने शानदार रिटर्न दिए हैं, I mean Adani power, IRB infra, Reliance और सेल, और जिस प्रकार के स्टॉक एब्सोल्यूट कार्नेज किए हैं दोस्तों मार्केट में, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ें हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि कौन सा क्या कैसा है। irb infra है तो आपको एक खतरा है ये पता होना चाहिए अभी irb infra में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, एक मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था, उसमें बहुत अच्छी आर्टिकल मिली तो मैंने उसकी कटआउट ले आई। ये देखें, Saying further that if one has a six month time horizon, और ये ज़्यादा पुराना नहीं, मुझे लगता है हफ्ता दो हफ्ते पहले का आर्टिकल है, अगर किसी का छः महीने का होराइजन है तो irb इंफ्रा का पोटेंशियल इतना ज़्यादा है कि ये 85 के अपसाइड को भी टच कर सकता है। जी हाँ, जिस प्रकार का मोमेंटम चल रहा है। मुझे इस लाइन में बस एक इशू ये है कि बाजार बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। अब यहाँ से बाजार को ऊपर ले जाने के लिए आईआरबी जैसे स्टॉक इतना चलेंगे छः महीने के अंदर, मुझे ये थोड़ा ख़राब लगता है या थोड़ी गड़बड़ लगती है। हाँ, अगर इस बार के क्वार्टर वन के नंबर आने वाले हैं, वहाँ से irb इंफ्रा ने कुछ बहुत ही पॉजिटिव ट्रिगर दे दिए तो फिर शायद एक बड़ी तेज़ी देखने को मिले। The stock does react to net flow but one should maintain their position as a structure look good. Okay, IRB infra देखिए एक चीज़ तो है कि अपनी पोजीशन को मेंटेन रखा है, ना ऊपर जा रहा है ना ज़्यादा गिर रहा है। अब अब आप चार्ट्स में देखेंगे तो जो irb इंफ्रा है trading above 100 day moving average of 65.44 but below 50 day moving average 68.1। लेकिन जब मैं यह वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था ये लेवल भी टूट चुका है, तो 100 डे मूविंग एवरेज के वो नीचे ट्रेड कर रहा है। मैं ये 27 तारीख की रात को ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ओके, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अब स्टॉक अगर 100 डे मूविंग एवरेज के भी काफ़ी नीचे चला जाता है तो फिर एक और आपको वीकनेस देखने को मिलेगी, ठीक है। अब देखिए, हाँ, irb इंफ्रा का जो शेयर है वो न्यूज़ में रिसेंटली था जब प्रमोटर ने इसमें कुछ स्टेक सेल किया था वाया ब्लॉक डील, और रिसेंटली जो स्पेनिश इंफ्रा कंपनी है फेरोवियल, उसने भी कुछ अपना स्टेक इसमें सेल किया था 1920 करोड़ रुपए का। And Ferrovial sold this stake through its subsidiary Cintra which held a 64.86% stake in of the as of March quarter, ठीक है। तो सिंट्रा के पास जो एक इटालियन कंपनी है उसकी एक सब्सिडरी थी, उसके थ्रू उसने सेल किया था। तो अब आप देखें इतनी ज़्यादा इश्यूज हो चुकी हैं फिर भी स्टॉक गिरा नहीं है, तो ये एक काफ़ी मजबूती है। और क्यों नहीं गिरा है आपको थोड़ी देर में इसका पता चलेगा। अब आप देखें सीएनबीसी टीवी एटीन पोस्ट के इस डील के साथ जो मैनेजमेंट थी irb इंफ्रा की, उन्होंने ये कहा था it does not expect any further selling from promoter entities going forward and they also expect toll collection in financial year 2025 to grow 20 से 25%, यानी 2025 में 20 से 25% ग्रोथ आपको टोल में दिखेगी। और भाई साहब उसकी शुरुआत तो एनएचआई ने कर ही दी है। जैसे ही आप कह सकते हैं गवर्नमेंट ने अपनी जो कैसे चुनाव पूरा कंप्लीट हुआ, एनएचआई ने जो टोल के प्राइसेस वो बढ़ा दिए। अब एज अ कॉमन पीपल आपके और मेरे लिए तो बहुत ही ख़राब न्यूज़ हो गई। अब मेरे लिए उतनी नहीं क्योंकि मैं उतना घूमता नहीं हूँ, ठीक है। तो जो जो लोग घूमते हैं उनके लिए तो वाकई में इट्स रॉन्ग। अब अब इनडायरेक्टली लोग कहेंगे भाई सामान तो आता है ना, तो आप तो आपके ऊपर तो बोझ बढ़ा ही, ठीक है। बट मैं लाइटर नोट में कह रहा था, आजकल लोग बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हैं अंदर घुस जाते हैं किसी बात के। But back to the topic, ये चीज़ें तो वे फॉरवर्ड इट्स गुड। अब आते हैं अपने मेन हाईलाइट्स के ऊपर जल्दी जल्दी। देखिए आईआरबी अब बेस्ट प्लेस्ड कंपनी, क्या ये एक बेस्ट प्लेस्ड कंपनी है? देखिए एनएचआई ने ना 2024 में जो फाइनेंशियल 24 गया है ना, वो बहुत वीक था। अब आप देखें 2023 में जहां साढ़े चार हज़ार किलोमीटर की आपको अवार्डिंग दी गई थी एनएचआई की तरफ से, इस बार मात्र ढाई हज़ार था। ठीक है, तो ये पिछला साल कोई बहुत अच्छा साल नहीं गया है। Due to ballooning debt level, ऐसा इसलिए था क्योंकि भाई साहब इतना ज़्यादा डेट लेवल हो गया था ना कि थोड़ा सा तो पॉज लगाना पड़ा, और मुझे सही भी लगा। ठीक है, now NHAI has shifted its focus toward asset monetization. आप देख रहे होंगे कि पिछले कुछ समय से लोग मतलब कह भी रहे हैं कि सरकार सब बेच रही है, तो एनएचआई ने ना कुछ अपने रोडों को मोनेटाइजेशन की के ऊपर भेजा है। Multiple TOT build bundled were awarded last quarter. बहुत सारी चीज़ों में यही किया गया है कि भाई आप बनाओ और उसमें टोल करने लगो। IRB with a strong balance sheet has won multiple TOT project and now has 38% share of the TOT segment, and the private InvIT's ability to self-fund project would further open up prospect for company. ठीक है, तो ये जो एसेट मोनेटाइजेशन का फायदा आईआरबी को सबसे ज़्यादा अच्छा हुआ और बैलेंस शीट मजबूत थी, 38% शेयर उन्होंने ले लिया। And now NHAI has identified 33 project worth 1 trillion rupees which are expected to be bid out under the TOT monetization program over next 12 to 18 month. यानी आने वाले एक से डेढ़ सालों में आपको और भी एनएचआई की तरफ से मिलेंगे, प्रॉपर्टी मिलेगी जहां पर वो एसेट मोनेटाइजेशन को लाएंगे। अब आईआरबी इंफ्रा एक काफ़ी वेल प्लेस्ड है, एक्सपीरियंस्ड है, तो उनका मार्केट शेयर सिर्फ बढ़ने ही वाला है। ओके, एक चीज़ अच्छी हो गई। Now 444 billion rupees of BOT pipeline provides strong near term visibility for order. अब ये क्या है आपको थोड़ी देर बताता हूँ। ओके, तो देखिए शॉर्ट टर्म विजिबिलिटी भी आईआरबी को लेकर के काफ़ी अच्छी दिख रही है। अब आप देखें BOT projects have started making a comeback after years of focus on EPC and HM projects as 100% of the construction cost is borne by the developer. देखिए ईपीसी होता है ना, आप इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन, यानी आपको एक सामान, आपको एक प्रोजेक्ट मिल गया, आप शुरू प्लानिंग से लेकर के उसके अंडर ओवरऑल कंस्ट्रक्शन तक आप ही उसको देखोगे। बट अब बीओटी प्रोजेक्ट आ चुका है और एनएचआई ने 15 ऐसे प्रोजेक्ट देखे हैं 444 बिलियन रुपीस के, जहां पर आपको ये किया जाएगा। Now which are expected to be awarded in the coming month and the medium term pipeline BOT is 2 trillion rupees expected to be ordered near next 2 years. भाई साहब ऊपर आपको टीओटी में मिल रहा है और यहाँ पे बीओटी में मिल रहा है, यानी near medium to short term, बल्कि मैं कहूँगा मीडियम टू लॉन्ग टर्म भी अगर आप देखोगे तो IRB इंफ्रा को पॉजिटिविटी ही देखने को मिलेगी। एंड एक्सपेक्टेड है ना, we think player such as IRB with a strong balance sheet could be key beneficiary and could garner a healthy market share. और बात करें as per RBI, competition expected to be primarily among 6 और 7 प्लेयर। और अच्छी बात यह है कोई बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं होने वाला, मात्र 6-7 प्लेयर के बीच होने वाला है। Although the EPC player, uh, in participant financial partner could also bid for these projects. But देखिए स्टिल IRB अगर कोई बहुत फ्रंट रनर नहीं रहेगा तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में रहेगा, ऐसा भी नहीं दिखता। तो हमको IRB को लेकर के चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव दिख रही हैं medium to short term. Okay, अब देखिए जो कॉन कॉल है, मेजर कॉन कॉल है इन्वेस्टर्स की, उसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कहा जा रहा है अगर मार्च 2024 की बात करें, कंपनी का जो ऑर्डर बुक है 348 बिलियन रुपीस रहा है। With in this order book जो ईपीसी सेगमेंट है वो 57 बिलियन रुपीस का है। Okay, providing robust revenue visibility of IRB construction segment for next 2 to 3 year. और भाई साहब आने वाले 2 से 3 सालों के पास आपके पास काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी। तो देखिए IRB के पास यहाँ से तो एटलीस्ट 2-3 सालों में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं और यहाँ से IRB इंफ्रा एक काफ़ी अच्छा आपको रिटर्न दे सकता है 2 से 3 सालों में। बीच में अगर बाजार कहीं पर भी कोई डिप दिखाता है, कोई गिरावट होती है, मुझे ऐसा लगता है IRB में एक ये Investment का मौका होगा। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, लेकिन हमने लगभग तमाम चीज़ों को कंप्लीट कर ही लिया है, तो अगर आप देखना है तो पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो एक छोटी सी एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर करनी दोस्तों IRB इंफ्रा को लेकर के, ये बताने के लिए कि short to medium term everything is good. और अगर देखिए बस एक डर मेरे को है IRB के साथ, बाजार बहुत ऊपर है, अगर गिरावट होती है तो IRB में भी वीकनेस आएगी और वो वीकनेस सिर्फ और सिर्फ एक खरीदारी का मौका होगी। दोस्तों आप यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।